पुराणों में हमारे देश को भारतवर्ष यानी भरतों का देश कहा गया है और यहाँ के लोगों को भारती यानी भरत की संतान। भरत ऋग्वैदिक काल के एक प्राचीन कबीले का नाम था। प्राचीन भारतीय अपने देश को जम्बूद्वीप यानी जामुन वृक्षों का द्वीप कहते थे। भारत इसी जम्बूद्वीप का दक्षिणी भाग था। पारसियों के ग्रंथ ज़ेंदम अवेस्ता में सरस्वती की सात नदियों के क्षेत्र का उल्लेख किया गया है और सप्त सैंधव शब्द का इस्तेमाल किया गया है। प्राचीन ईरानी इसे सिंधु नदी के नाम से जोड़ते थे, जिसे वे सिंधु न कहकर हिंदू कहते थे। ईरानियों की किताब मेहर-यास्त और यासना में सप्त सिंधु के बजाय हप्त हिंदू का प्रयोग मिलता है। इससे ये पता चलता है कि ईरानी सा के स्थान पर हा का प्रयोग करते थे। इन्हीं पुस्तकों में बाद में हिंदू के स्थान पर हिंदू शब्द का इस्तेमाल किया गया। हखामनी ईरानियों ने ही सिंधु द्वारा सिंचित इस प्रदेश को सबसे पहले इंडिया नाम दिया। यूनानियों ने बाद में यह शब्द ईरानियों से उधार लिया और सिंधु नदी को इंडोस के नाम से पुकारा। जहां यूनानी हमारे देश को इंदे कहते थे, इसी के आधार पर अंग्रेजों ने हमारे देश को इंडिया कहकर पुकारा। इंडोस शब्द का प्रयोग हेरोडोटस ने पर्सियन साम्राज्य की छत्रपति के लिए किया था, लेकिन बाद में यूनान और रोम दोनों के लेखकों द्वारा इस शब्द को समूचे देश के लिए प्रयोग किया गया। क्या आपको पता है कि हिंदू एक फारसी शब्द है? दरअसल अरब से आए लोग हमारे देश को हिंद कहते थे। आगे चलकर मध्यकाल में हमारे देश को हिंदुस्तान कहा जाने लगा। ईसा की प्रथम शताब्दी में चीन में बौद्ध धर्म का प्रवेश हुआ। चीन के लोगों ने भारत के लिए तिएनचू अथवा चुआनतू शब्द का इस्तेमाल किया, लेकिन ह्वेनसांग के बाद वहाँ पर हमारे देश के लिए यिंतु शब्द का इस्तेमाल किया गया। इससे पता चलता है कि फारसी में हिंदू, हिब्रू में होडू, यूनानी में इंडोस, लैटिन में इंडस और चीनी में तुयेंचू, ये सारे शब्द सिंधु शब्द के ही बिगड़े हुए रूप हैं और इस प्रकार भरत के वंशज भारतीय या हिंदुओं के नाम से जाने गए। चीनी यात्री इत्सिंग ने कहा है कि हिंदू नाम का प्रयोग केवल उत्तरी जनजातियों द्वारा ही किया जाता था और स्वयं भारत के लोग इसे नहीं जानते थे।
इत्सिंग ने भारत के लिए आर्य देश और ब्रह्म राष्ट्र जैसे शब्दों का प्रयोग किया है। पतंजलि के समय भारत के लिए आर्यावर्त शब्द का इस्तेमाल किया गया। एक प्रदेश या जनपद के रूप में भारत का पहली बार उल्लेख पाणिनि की अष्टाध्यायी में मिलता है। तब भारत नाम का जनपद कंबोज से मगध तक में फैले हुए बाईस जनपदों में से एक था। तो दोस्तों, क्या आप इन सारे तथ्यों के बारे में जानते थे? अगर हाँ, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसमें से आपको क्या सीखने को मिला।